यह तस्वीरें दक्षन कोलकाता के भवानी पुर्विधान सभा की हैं यहां की विधायक है पश्च मंगाल के मुख्यमंत्री और त्रणमूल कॉंग्रिस के अध्यक्षा मम्तबनर जी इसी छेतर में आता है विक्टोरिया मेमोरियल कहते हैं कि रानी विक्टोरिया इसी महल में रहा करती थी और बग्गी में बैठ कर घूमा करती थी रानी विक्टोरिया तो अपने ही रही लेकिन विक्टोरिया का महल और बग्गियां आज भी हैं कोलकाता दक्षन का भवानी पुर्विधान सभा जितना विक्टोरिया महल के लिए जाना जाता है उतना ही बग्यों के लिए भी जाना जाता है बाहर से आने वाले परेटक आज भी बग्यों की सवारी करते पाई जाते लेकिन जिस खोड़ा गारी पर बैठकर परेटक सुकून का अनुभव करते ही उसे चलाने वालों की स्थिती दैनिये है बग्य मालिकों ने हमें बताया कि उनके लिए घोड़े को खेलाना ही भारी पड़ रहा है इतना ही नहीं घोड़ा मालिकों ने हमें ये भी बताया कि पहले उन्हें सरकार की तरफ से कुछ सुविधाएं भी मिलती थी लेकिन अब वो भी बंद हो गई है भवानीपुर में बग्यों की कहानी जानकर हम यहां का लोक्तंत्र का सच जानने पहुँचें चुकि यह मुख्यमंत्री ममता बनरजी का विधान सभा छेत रहें इसलिए हमें उम्मीद थी कि यहां विकास हुआ हुगा हम जानकर खुश हुए कि भवानीपुर की जनता ममता बनरजी के काम से संतुष्ठ है लोगों ने हमें बताया कि ममता बनरजी ने विकास के कई काम कर रहे है अर्चीज ठीकी लग रहा है अच्छा है